तो क्लैश एट द कास्टल के मैच के गाइस एक शॉकिंग एंड निकल के सामने आ चुका है। And Roman Reigns and Drew McIntyre के मैच में एक शॉकिंग एंड दिखाई दे सकता है, जो कि सभी को अपसेट कर सकता है। साथ ही में guys beast incarnate Brock Lesnar को भी किया गया है स्पॉट ट्रिश स्ट्रैटस का भी होने वाला है रिटर्न और गाइस ऊसोज क्यों नहीं थे कल स्मैकडाउन के अंदर, इसके बारे में कुछ बहुत ही बड़ी बात है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। और ट्रिपल एच गाइस एक नई चैंपियनशिप लाने वाले डब्ल्यू डब्ल्यू में, और भी बहुत सारी अपडेट्स है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। सबसे पहले गाइस हम लोग बात शुरू करते हैं स्मैकडाउन की व्यूअरशिप से। और गाइस इस हफ्ते का स्मैकडाउन काफ़ी कमाल का था और रेटिंग्स भी कुछ ऐसी आई है। एंड रेटिंग्स गाइस आ चुकी है 2.35 मिलियन व्यूअर्स, यानी कि गाइस जो है 2 मिलियन जो है स्मैकडाउन हर हफ्ते अब लगभग जो है टच कर ही जा रहा है। एंड ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए। एंड अभी रिसेंट के स्मैकडाउन बहुत ही अच्छे तरीके से जो है रेटिंग्स को ड्रॉ कर रहे हैं। एंड रॉ भी कुछ ऐसा ही हाल है रॉ का भी, तो फिलहाल रेटिंग तो काफ़ी अच्छी है। बाकी आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट में आप लोग बाकी बताना। वैसे जी हाँ, स्मैकडाउन की गाइस बात चल रही है तो गाइस अगले हफ्ते के स्मैकडाउन के लिए दो मैचेस अनाउंस कर दिए हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ने। सबसे पहला मैच होने वाला है हैप्पी कॉर्बिन एंड रिकोशे के बीच, तो इन दोनों का मैच है। एंड टॉक्सिक अट्रैक्शन फेस करेगी गाइज यहाँ पर अलिया एंड रकेल रॉड्रिगस को। एंड ये विमेंस टैग टीम टाइटल्स का क्वालिफाइंग होगा। तो ये फिलहाल कुछ बातें हैं। बाकी बात करते हैं गाइस समर स्लैम के बारे में। तो गाइस इस साल के समर स्लैम में बहुत ज़्यादा मतलब बहुत हद से ज़्यादा प्रॉफिट किया है डब्ल्यू डब्ल्यू को, और वहाँ की जो है जो अरीनाज वगैरह है उनको भी, सिटी को भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। एंड सच में गाइस एक फ़ायदेमंद पेपर व्यू रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए। और इसके जो है एक तरीके से कहे तो इनकम इससे बहुत ही ज़्यादा हो चुकी है सभी को। तो जी हाँ, समर स्लैम के बारे में कुछ काफ़ी कमाल की स्टैट्स हैं। वेल ये कुछ समर स्लैम के बारे में बात थी। और गाइज हम बात करते हैं एन एक्स टी के बारे में। और guys N X T U K अब डब्ल्यू डब्ल्यू से जो है जाने वाला है एंड एन एक्स टी यूरोप आने वाला है 2023 में। And guys N X T Europe के लिए नई टाइटल हो गया and N X T Europe championship W W launch करने वाली है साल 2023 में, लेकिन ये थोड़ी डिले होने वाला है। और विमेंस के लिए भी ऐसी ही चीज़ होगी एंड टैग टीम टाइटल्स भी नई आने वाली है। तो एन एक्स टी यू के अब एक रीब्रांड होने वाला है, तो वेट करो बस इसका साल 2023 के अंदर। बाकी बात करते हैं ब्रॉन स्ट्रोमन की, जो कि फ़िलहाल दो दिन पहले थे सऊदी अरेबिया के अंदर और गाइस ब्रॉन स्ट्रोमन अपने जो इंस्टाग्राम स्टोरी पर हमें जो है फ़ोटोज़ वगैरह डालते हुए दिखाई देते हैं। एंड फ़िलहाल ब्रॉन स्ट्रोमन जो है दो दिन पहले गए थे और पता नहीं किस तरह, किस जो है रीज़न की वजह से गए थे, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ छोटी सी बात थी ब्रॉन स्ट्रोमन के बारे में। बाकी के इस बात करते हैं हम लोग ट्रिश स्ट्रैटस के बारे में। तो गाइस ट्रिश स्ट्रैटस का होने वाला है डब्ल्यू डब्ल्यू में रिटर्न। वैसे आज भी ट्रिश स्ट्रैटस आती है लाइव इवेंट में, उसको हम बाद में कवर करेंगे। लेकिन गाइस अगली रॉ के लिए ट्रिश स्ट्रैटस है अनाउंस और जी हाँ डब्ल्यू डब्ल्यू ने इस बात को हंड्रेड परसेंट ऑफिशियल किया है कि अगले रॉ में ट्रिश स्ट्रैटस आने वाली और देखते हैं वैसे क्लैश एट the castle में क्या रोल है या फिर नहीं। बाकी गाइस डब्ल्यू डब्ल्यू के टी वी फोर्टीन की बात करते हैं तो गाइस टी वी फोर्टीन आपको पता है सभी इसके लिए बहुत ही ज़्यादा वेटिंग में है। लेकिन गाइस इसके ऊपर ब्रायन एल्वर्स कहते हैं W W T V fourteen W W करने वाली है, लेकिन अभी फ़िलहाल ये क्यों करेगी? क्योंकि फैंस को जो है यहाँ पर से जो है डब्ल्यू डब्ल्यू को अपने ही ब्रांड पर बना के रखना है इसलिए, और फैंस की चेयर वगैरह भी डब्ल्यू डब्ल्यू को काफ़ी अच्छे तरीके से चाहिए। और ये फ़िलहाल कुछ अभी के लिए फ़िलहाल रीजंस बताए जा रहे हैं कि क्यों T V fourteen W W में आने वाला है। लेकिन ब्रायन एल्वर्स इस बात को कंफर्म करते हैं कि आने वाला है टी वी फोर्टीन। तो देखते हैं कब आता है T V fourteen W W में। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। बाकी हम लोग बात करते हैं ड्रू मैकेंटायर के बारे में, जिन्होंने अपना रिएक्शन दिया है। तो गाइस ड्रू मैकेंटायर ने रोमन रेंस पर अटैक करने के बाद स्मैकडाउन के बाद ट्विटर पर दोनों फोटो पोस्ट करते हैं स्मैकडाउन की। और गाइस कैप्शन में अपने जो है ब्रोकन जो उनका थीम सॉन्ग है उसके लिरिक्स डालते हैं what is your now it's mine. तो ये एक छोटा सा उनके पुराने थीम सॉन्ग का टीज था और रोमन रेंस ने भी कुछ डाला है इंस्टाग्राम पर ट्विटर पर। वो लिखते हैं a man living hashtag god mode hashtag SmackDown hashtag clash at the castle. तो ये कुछ दोनों के वैसे रिएक्शन वगैरह थे। बाकी बात करते हैं इस Kevin Owens and Drew McIntyre के रॉ के मैच के बारे में, जो कि आपको पता है काफ़ी अच्छा हुआ था और इस मैच को गाइस जो है रेटिंग मिली है। एंड आपको पता ही है कि इस मैच को मतलब सारे मैचेस को कौन रेट करता है और सुन के आप हैरान हो जाओगे क्योंकि इन दोनों के मैच को फोर स्टार रेटिंग मिली है। जी हाँ गाइस, फोर स्टार मतलब एक बहुत तगड़ी रेटिंग मिली है इन दोनों के मैच को, क्योंकि रिसेंट का मंडे नाइट रॉ का हुआ था। एक कुछ इनके मैच के बारे में थोड़ी बहुत अपडेट थी। और बात करते गए हम लोग ऊसोस के बारे में कि ऊसोस आखिरकार क्यों नहीं है क्लैश एट द कास्टल में भी और वो कल क्यों नहीं थे स्मैकडाउन में। तो गाइस कल स्मैकडाउन में क्यों नहीं थे? तो गाइस फ़िलहाल जो है और जिमी उसो के जो डी वाई की जो वगैरह चीज़ें हुई थी इसके कारण फ़िलहाल गाइस जो है कनाडा में उनको बैन लगाया दिया था, ऐसा कहना है। एंड इसी के कारण वो वहाँ पे नहीं थे कल स्मैकडाउन में। और वैसे बात रही क्लैश एट द कास्टल की, तो बताया जा रहा है कि पॉसिबली वहाँ पे भी उस उसका मैच नहीं होगा। और गाइज यही कुछ जो है जिमी उसो की डी आई की जो कैसे उसका ही कुछ जो है फ़िलहाल इशू है, इसी के कारण गाइज मे बी उसो जो है क्लैश एट द कास्टल में भी हमें नहीं दिखाई देंगे। तो ये फ़िलहाल कुछ उसोस के बारे में फ़िलहाल अभी लेटेस्ट अपडेट है।
और देखते हैं, वैसे अगले हफ्ते आई थिंक वो होंगे स्मैकडाउन पर, बाकी देखते हैं क्या चीज़ें होती है। और गाइस हम लोग बात करते हैं अलेक्सा ब्लिस के बारे में। तो गाइस अलेक्सा ब्लिस ने कुछ अपने कैरेक्टर के ऊपर भी बात की। अलेक्सा ब्लिस कहती है फ़िलहाल मुझे जो है विमेंस डिवीजन के टॉप के ऊपर फिर एक बार जाना है। चार साल हो चुके हैं जब मैंने मेरी टाइटल जीती थी एंड अब चार साल से ज़्यादा मुझे समय हो चुका है। क्लैश एट द कासल में मैं लड़ सकती थी, लेकिन फ़िलहाल ये six man tag team match में मैं हूँ, लेकिन मैं फिर एक बार वुमेंस डिवीजन पे टॉप आने वाली हूँ एंड मैं चैम्पियन बनने वाली। तो अपने इंटेंशंस क्लियर कर दिए फिर एक बार अलेक्सा ब्लिस ने, लेकिन देखते फाइनली कब उनको एक मौका मिलता है रॉ वुमेंस चैम्पियनशिप मैच के लिए। तो देखते हैं आप एक्साइटेड हो या फिर नहीं, कमेंट में बताना ज़रूर। और गाइज हम लोग बात करते हैं बीस्ट इनकारनेट ब्रॉक लेसनर के बारे में, क्योंकि गाइज ब्रॉक लेसनर को समर स्लैम के बाद पहली बार स्पॉट किया गया है एंड अपनी वाइफ के साथ ब्रॉक लेसनर है। और फिलहाल गाइज आप लोग देख सकते हो यहाँ पर फोटो में, जहाँ पर ब्रॉक लेसनर के साथ और दो बंदे और एक बंदा फोटो खींच रहे हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ब्रॉक लेसनर की आई थिंक थोड़ी दाढ़ी उन्होंने कम की है। और फिलहाल ये कुछ फोटो है जो कि रिसेंट की ब्रॉक लेसनर के सामने आई। तो इसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन है कमेंट में मुझे बताना ज़रूर। और बाकी फाइनली गाइस हम लोग बात करते हैं फाइनल अपडेट की, जो कि जुड़ी guys Roman Reigns and Drew McIntyre की क्लैश एट द कासल के मैच के पॉसिबल एंडिंग के बारे में। एंड गाइस ये एंडिंग सभी को जो है गाइस अपसेट कर सकती है। और गाइस फिलहाल इसकी क्या चीज़ है मैं आपको बता दूं। और गाइज ये एंडिंग हो सकती है इंक्लूडिंग कैरियन क्रॉस। और गाइज कैरियन क्रॉस का बड़ा सिनेरियो सभी को पता है, कैरियन क्रॉस इसके अंदर है लेकिन उनको वो मैच में नहीं है। तो गाइज हमें मेन इवेंट के दौरान अभी फ़िलहाल मैच के अंदर कैरियन क्रॉस आते हुए दिखाई दे सकते हैं एंड वो रोमन रेंस या फिर ड्रू मैकेंटायर या फिर दोनों पे अटैक कर सकते हैं एंड मैच एक डिस्क्वालिफिकेशन में एंड हो सकता है, जिसके कारण गाइस एक बहुत अपसेटिंग एंडिंग हो सकती है इस मैच की and clash at the castle की। तो फिलहाल ये कुछ एंडिंग एक पॉसिबल है कि मैकिंटायर या फिर रोमन रेंस पर अटैक कर सकते हैं कैरियन क्रॉस। तो क्या अगर आपको ये एंडिंग मतलब मेरे ख्याल से ऐसी तो ये सबसे बेकार एंडिंग होगी, मैच डिस्क्वालिफिकेशन में एंड हो जाएगा। तो क्या ये उस मैच का जो है रिजल्ट वगैरह होगा, फैंस बहुत ही नाराज़ होंगे। तो वेल इसके ऊपर आपको ओपिनियन बताना ज़रूर। फिलहाल वीडियो बस इतनी सी थी, पसंद होगी तो आप लोग इसे लाइक कर सकते हो, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।